अर्ष नियूस की सारी खबरें आप तक पुर्वी दिल्ली की एंटी नार्कोटिक स्क्वार्ड की टीम ने एक आटो लिफ्टर को गिरफतार किया पुर्वी दिल्ली जिला की डी सी पी अपूर्वा गुपता ने मीडिया को बताया एक घोशत अपराधी बटा हताश चोर बटा चोर सह आटो लिफ्टर जिसका नाम माहरुक खान उर्फ मक्कू उर्फ तुक्टुक उर्फ आहिल उर्फ गौरव उर्फ आमिर उर्फ अनिल चौधरी उर्फ मुक्का पुत्र हारुन खान निवासी 467 कुमहार बस्ती ग्राम घर दिल्ली है उम्र 30 वर्ष है नार्कोटिक स्क्वाड पूर्वी जिले के कर्मचारियों द्वारा गिरफतार किया गया यहां प्रस्तुत किया गया है कि 24 फरवरी 2024 को एंटी नार्कोटिक स्क्वाड को गुप्त सूचना मिली थी कि एक चोर उचक के जिसका नाम माहरुक खान है अपरात करने के लिए चोरी की स्कूटी के साथ पीएस न्यू अशोक नगर शेतर में घूम रहा है उसी के आधार पर एसाई ओम सिंग, एसाई अरुन कुमार, हैड कांस्टिबल देवेश कुमार, हैड कांस्टिबल अशोक कुमार, हैड कांस्टिबल लाखन सिंग और कांस्टिबल कौशल की एक समर्पित तीम का गठन किया गया जिसका नेत्रित्व इंस्पेक्टर अरुन कुमार प्रभारी एंती नार्कोटिक स्क्वार्ड एसीपी ओप्स केपी मलिक की अधोह स्ताक्षरी की देखरेक में बनी टीम गुप्त सूचना के अनुसार छापे मारी टीम ने डीडिये पार्क गाजीपुर डेरी फार्म मयूर विहार फेज दिल्ली के पास एक जाल बिछाया और एक शातिर चोर चोर सहा आटो लिफ्टर का नाम महरुक खान उर्फ मक्कू उर्फ तुक्टुक उर्फ आहिल उर्फ ग का पुत्र हारुन खान निवासी 467 कुमहार बस्ती गाव घरोली दिल्ली उम्र तीस वर्ष को चोरी की स्कूटी नंबर डियेल पाच साम 5474 के साथ पकड़ा गया जो ये फायार संख्या 025128 23 के तहट पीएस लक्ष्मी नगर क्षेत्र से चोरी की गई थी IPC की धारा 389 के तहट पूच्टाच करने लार एक स्कूटी और दो मोटर साइकल और बरामत की आरोपी का प्रोफाइल वह वर्तमान में अपनी मा और एक छोटे भाई के साथ 273 दूसरी मनजिल देरी फार्म मयूर विहार फेज दिल्ली में रह रहा है उन्होंने पांचवी कक्षा तक पढ़ाई की है और अपने पिता की मृत्यू के कारण उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी, वह बचपन से ही चोरी करने लगा था और उसकी कम उमर के कारण लोग उसे चोड़ देते थे उन्होंने कम उम्र से ही शराब और धूमरपान का सेवन भी शुरू कर दिया था 2013 से उसने अपने साथियों के साथ घरों में चोरी और डकैती करना शुरू कर दिया था वह पहले भी दिल्ली और अन्य राज्यों की जेलों में जा चुका है और अपने अलग-अलग नाम बताता था ताकि उसका सही रिकॉर्ड न रखा जा सके वसूली, दो स्कूर्टी, दो मोटर साइके